भाई अब हमरे मन देखब कि कंदा कर कैसे उपजा करे है, ओकर ले कैसन माटी चाहिए, कौन कौन उन्नत प्रभेद है, लगाए कर बेरा कैसन है, बिहिन कर दर कैसन है, से सब कर जानकारी लेब हमरे मन। चलो देखब सबसे पहले कि माटी कैसन रहे के चाहिए। कंदा लगिन माटी रहे के चाहिए बलुई दोमट और पानी बढ़िया से जहाँ से निसक सके उसन माटी इकर ले बेस रहे। उन्नत प्रभेद है इकर श्री भद्रा, कलिंगा और गौरी। बिहिन लगाकर बेस बेरा है जून और जुलाई। बिहिन दर कितना रहे चाहिए? बिहिन दर तिरासी हजार कटिंग्स प्रति हेक्टर। लगाए कर विधि लतर कर आगू बटक जे भाग रहेल से के 20 सेंटीमीटर काट के तले इकर कटिंग के लगाए देऊ। इतना करल पाछे इकर में माइंद देले ई और बढ़िया बाढ़ी। तो माइंद और उर्वरक कितना देखे रो रखे? गोबर कर माइंद 15 से 20 टन प्रति हेक्टर, नेत्रजन 80 किलोग्राम, स्फुर 60 किलो प्रति हेक्टर, पोटास 60 किलो प्रति हेक्टर। रोपेक बेरा ऐदका नेत्रजन और पोटास के पूरा पूरी डाल देव। जे बाँचल है से के 30 से 35 दिनक बादे माटी चढ़ाए के बेरा दे देव। अब इतना कर ले ही रो रे, अब पटायक है। सितंबर कर महीना में लगाल फसल के 10 से 15 दिनक भीतरे पटाते रहो, इकर से फसल बढ़िया होई। अब पौधा कर संरक्षण दिया और बीवल से बाँचे लगिन 10 किलोग्राम प्रति हेक्टर दानेदार फोरेट 10 जी कर प्रयोग करूँ। लतर के मिथाइल डेमोटिन दवाई से जेकर प्रतिशत रहे चाहिए शून्य दशमलव एक, इकर से दवाई करल पाछे रोपनी करूँ। फेरोमोन ट्रैप 100 से 100 वर्ग मीटर कर दर से व्यवहार करूँ। अब इकर से रोरे के उपज कितना भेटाई? रोरे के उपज मिल जाई 25 से 30 टन प्रति हेक्टर।